नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी विद Aim में। तो देखिए, आज मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ उत्तराखंड से संबंधित नए क्वेश्चनों की सीरीज। इससे पहले भी मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर काफ़ी सीरीज अपलोड कर दी गई हैं, जिसने वो सारी सीरीज नहीं देखी है तो मेरे यूट्यूब चैनल पर प्लेलिस्ट बना होगा स्टडी विद Aim. अगर आप जाएंगे इस यूट्यूब चैनल पर, मेरे यूट्यूब चैनल पर, तो वहाँ पे प्लेलिस्ट बना हुआ है आपका उत्तराखंड न्यू क्वेश्चन। तो उत्तरा वहाँ पे जाएंगे तो आपके सारे नई सीरीज मिल, मिल जाएगी, जो कि आपके एक दिवसीय जो भी एग्जाम होते हैं, आबकारी सिपाही हो, प्रवर्तक सिपाही हो, पुलिस का हो, या फिर कनिष्ठ सहायक जैसे जितने भी एग्जाम एक दिवसीय हैं उन सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगर आप लोगों ने नहीं देखे तो आप लोग देख सकते हैं, सारे क्वेश्चन डिटेल के साथ समझाए गए हैं और जो भी इसमें कन्फ्यूजन है वो सारा क्लियर किया गया है। तो जिन्होंने नहीं देखी तो वो देख, देख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए, जो आज की सीरीज़ है, आज की सीरीज़ में भी कुछ ऐसा ही है, सारे नए क्वेश्चन लेके आया हूँ मैं उत्तराखंड से संबंधित, और जो कि आगामी जितने भी एग्जाम है उनके लिए सभी के लिए महत्वपूर्ण रहने वाले हैं, ठीक है। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए बढ़ते हैं अपने पहले क्वेश्चन की ओर। देखिए, जो आपका पहला क्वेश्चन है यहाँ पे, ये है आपका, देखिए, गढ़वाल का महर्षि किसे कहा जाता है, ठीक है, सबसे पहला क्वेश्चन है। तो देखिए, इसमें भी चार ऑप्शन है, गुमानी पंत, मठपाल, तारादत्त गैरोला या भक्त दर्शन, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका तारादत्त गैरोला, ठीक है। आप इस सीरीज को अपना जो टेस्ट है उसके तरह भी यूज कर सकते हैं। अपना स्कोर जरूर मेरे को कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करिएगा। लगभग इसमें मैं सत्रह क्वेश्चन लेकर आया हूँ, सत्रह से अठारह क्वेश्चन मेरी सीरीज में रहती हैं। तो बताइएगा आपका इसमें सत्रह प्लस सत्रह आउट ऑफ सत्रह से आपके कितने स्कोर कर रहे हैं आप लोग, तो ताकि मैं जो अगली सीरीज लाऊंगा वो उतना ही अच्छी और मॉडिफाई करके लाऊंगा, ताकि आप लोगों को अच्छे से अच्छे और नए क्वेश्चन मिल सके, ठीक है। ये सारी वीडियो जो है मेरी रोज़ सुबह छः बजे अपलोड हो जाती हैं study with aim YouTube channel पे, तो आप इसको ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि ये जो सीरीज़ है उससे जो भी नए क्वेश्चन बनते हैं आपके लिए जो मैं लेके आता हूँ उसकी जो भी डिटेल और नोटिफिकेशन है आपके पास जल्द से जल्द पहुँचे। तो देखिए, सबसे पहले मैंने बता दिया था कि गढ़वाल का जो महर्षि है किसे कहा जाता है, तो इसके कहा, ये कहा जाता है आपका तारादत्त गैरोला को। तारादत्त गैरोला के बारे में कुछ चीज़ें जान लेते हैं। देखिए, जो तारादत्त गैरोला है उनका जन्म हुआ था आपका 6 जून अठारह को इनका जन्म हुआ था, ठीक है, याद रखिएगा। कभी कभार पूछ लिया जाता है कि तारादत्त गैरोला का जन्म कब हुआ था, तो याद रखने वाली बातें हैं ये छह जून अठारह को इनका जन्म हुआ। मृत्यु की बात कर लें तो देखिए, इनकी मृत्यु जो हुई थी 28 मई अठारह उन्नीस सौ चालीस को इनकी मृत्यु हो गई थी, ठीक है, किनकी, तारादत्त गैरोला की। नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ लेते हैं। देखिए, जो आपका नेक्स्ट पॉइंट है, नीलकंठ महादेव का मंदिर किस जनपद में स्थित है? तो इसमें चार जनपद दिए हैं आपका, टिहरी गढ़वाल, रुद्रप्रयाग, पौड़ी और देहरादून, ठीक है। तो देखिए, जो आपका नीलकंठ महादेव है ये आपका पौड़ी जनपद में स्थित है, ठीक है, तो इसको भी आप याद कर लीजिएगा। देखिए, जो पौड़ी जनपद है, पौड़ी जनपद के बारे में आपको बता लेता हूँ। देखिए, जो पौड़ी जनपद की जो कब जनपद बना, तो ये बना था आपका 1840 में, यह जनपद बना था आपका पौड़ी गढ़वाल, ठीक है। और कभी कभार यूके ट्रिपल से पूछ लेता है कि आपका जो पौड़ी गढ़वाल है किस पहाड़ी पर स्थित है, तो देखिए ये है आपका कंडोलिया पहाड़ी पर स्थित है और इसको पौड़ी गढ़वाल को हिल स्टेशन भी घोषित किया गया। कब किया गया है? ये किया गया आपका उन्नीस में इसको हिल स्टेशन भी घोषित किया गया है पौड़ी गढ़वाल को। तो इसे भी आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन बढ़ लेते हैं। देखिए, अगला आपका पॉइंट है, गाय को राष्ट्रमाता घोषित करने वाला प्रथम राज्य कौन सा है? तो ऑप्शन है आपका मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश या फिर छत्तीसगढ़। तो देखिए, इसका जो सही आंसर है वो है आपका उत्तराखंड, ठीक है। उत्तराखंड ही एक ऐसा राज्य है, प्रथम ऐसा राज्य है जिसने गाय को राष्ट्रमाता घोषित किया था। कब किया था? ये किया था आपका देखिए 20 सितंबर 2018 को उत्तराखंड की विधानसभा में ये पारित हुआ था कि जो हमारी गाय है, गाय को राष्ट्रमाता घोषित किया जाएगा, घोषित किया था इन्होंने उत्तराखंड राज्य सरकार ने, ठीक है। और बाकी इन्होंने केंद्र सरकार को भी ये प्रस्ताव भेजा कि आप भी जो केंद्र में है उसमें आप राष्ट्र गाय को राष्ट्रमाता घोषित किया जाए, ठीक है। तो फिलहाल केंद्र में हुआ नहीं है, फिलहाल ये आपका राज्य है, प्रथम राज्य उत्तराखंड ही है जिसको गाय गाय को राष्ट्रमाता घोषित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन बढ़ लेते हैं। इंद्रकील पर्वत कहाँ पर स्थित है? देखिए सबसे पहला ऑप्शन आपका नैनीताल, टिहरी, रुद्रप्रयाग या उत्तरकाशी, ठीक है। तो देखिए आपका जो इंद्रकील पर्वत है वो आपका टिहरी जनपद में स्थित है, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर होगा टिहरी होगा। टिहरी के बारे में जान लेते हैं। देखिए जो टिहरी है, टिहरी जो नगर है, फिलहाल नगर की बात कर रहा हूँ, टिहरी नगर की स्थापना जब हुई, कब हुई थी? 28 दिसंबर 1815 में इसकी स्थापना हुई थी टिहरी नगर की। तो इस चीज़ को आप याद रखिएगा। किसके द्वारा करी गई थी? ये करी गई थी आपकी सुदर्शन शाह के द्वारा, ठीक है। सुदर्शन शाह के द्वारा इस टिहरी नगर की स्थापना करी गई थी। उसके बाद ये टिहरी रियासत बना। टिहरी रियासत को 1 अगस्त उन्नीस सौ उनचास, काफ़ी लोगों को पता होगा, जो लोग उत्तराखंड की अच्छी तैयारी करते हैं उन लोगों को सभी को पता होगा कि टिहरी रियासत का विलय भारत में 1 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को हुआ था। उसी टाइम पे से टिहरी रियासत जो भी है ये, ये उत्तराखंड में विलय हो गया था इसका, और उत्तराखंड उस टाइम पे उत्तर प्रदेश में ही आता था, ठीक है। तो इसके बारे में आप सभी को मैंने ये बताया। अगले आप पॉइंट की ओर बढ़ लेते हैं। अगला है देखिए आपका टिहरी रियासत का पहला कॉलेज किसके द्वारा स्थापित किया गया था? सबसे पहला ऑप्शन आपका नरेंद्र शाह, दूसरा आपका प्रताप शाह, तीसरा आपका मानवेंद्र शाह और चौथा इसका नोटा, यानी इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो देखिए इसका जो सही आंसर है, टिहरी रियासत में पहला कॉलेज किसके द्वारा स्थापित किया गया है? तो ये क्या हुआ, प्रताप शाह के द्वारा। देखिए प्रताप शाह के द्वारा काफ़ी चीज़ें करी गई थी। देखिए प्रताप शाह के द्वारा टिहरी जो आपका राज्य था या टिहरी जो रियासत थी, इसमें अंग्रेजी शिक्षा की नींव इसी के द्वारा रखी गई थी। और टिहरी में प्रताप नगर एक जगह पड़ती है और प्रताप नगर की नींव भी इसी के द्वारा, यानी कि आपकी प्रताप शाह के द्वारा प्रताप नगर की नींव भी रखी गई थी, ठीक है। इन चीज़ों को आप याद रखिएगा। अगला है आपका देखिए पालकी योजना का संबंध किससे है, ठीक है। स्वास्थ्य सुविधा से, खेल सुविधा से, किसान सुविधा से या फिर रोजगार से संबंधित है, तो आपको बताना है। तो देखिए इसका जो सही आंसर है पालकी योजना का संबंध, तो यह है आपका स्वास्थ्य सुविधाओं से। स्वास्थ्य सुविधाओं का संबंध किससे है? पालकी योजना से है, ठीक है। तो इन चीजों को भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ लेते हैं। कवि भरत को ज्योतिक राय की उपाधि किसके द्वारा दी गई? तो सबसे पहला ऑप्शन आपका अकबर, दूसरा आपका जहांगीर, तीसरा आपका शाहजहां या फिर आपका औरंगजेब, ठीक है। तो देखिए आपका जो इसको ज्योतिक राय की उपाधि दी गई थी आ, किसको, किसके द्वारा दी गई थी? तो ये दी गई थी आपकी जहांगीर के द्वारा, ठीक है। कवि भरत को जहांगीर के द्वारा ज्योतिक राय की उपाधि दी गई थी, ठीक है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, देखिए बिसनी देवी शाह कौन थी, ठीक है। तो कवित्री, समाज सुधारक, लेखिका या स्वतंत्रता संग्राम सेनानी, तो आपको ये चीज बतानी है। तो कौन सी थी? तो इसका जो सही आंसर है वो है आपकी स्वतंत्रता सेनानी, ठीक है। बिसनी देवी जो थी आपकी स्वतंत्रता सेनानी थी। काफी संघर्षपूर्ण इनका जीवन रहा, नमन करता हूं मैं ऐसी हस्ती को। देखिए जो आपका बिसनी देवी शाह था, इनके बारे में भी कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट पढ़ लेते हैं। काफी काम किया इन्होंने हमारे उत्तराखंड राज्य के लिए। तो देखिए इनका जो जन्म हुआ था ये हुआ था आपका 12 अक्टूबर 1902 में इनका जन्म हुआ था, ठीक है। तो इनका जन्म याद रखिएगा। और कहाँ पे हुआ था, किस जनपद में हुआ था, ये हुआ था आपका बागेश्वर में, ठीक है ना। इस चीज को भी याद रखिएगा। बिसनी देवी के शाह का जो जन्म हुआ था वो 12 अक्टूबर 1902 को बागेश्वर में हुआ था। तो देखिए जब ये जन्म हुई उसके बाद इनकी जब आयु तेरह साल की थी तो तेरह साल में इनकी शादी कर दी गई थी, ठीक है। काफ़ी छोटी उम्र में इनकी शादी कर दी गई। और दुर्भाग्यपूर्ण की बात यह रही कि तेरह साल की उम्र के बाद मात्र तीन साल की उम्र में, मात्र तीन साल बाद इनके जो पति थे उनका देहांत हो गया। यानी कि जब तेरह साल में इनकी शादी हुई, तीन साल बाद जब ये सोलह साल की थी तब इनकी जो पति थे उनका देहांत हो गया था। उस टाइम पे जब पुराने टाइम पे हुआ हुआ क्या करता था कि जब शादी के बाद अगर पति का देहांत हो जाता तो वो संन्यास ले लिया करते थे और उनको माई बोला जाता था। इनको माई तो बोला जाता था, लेकिन ये एक ऐसी हस्ती थी जो कुछ करना चाहते थे। इन्होंने जो संन्यास है वो संन्यास ग्रहण नहीं किया। देखिए बिसनी देवी शाह को पहला टैग भी मिला है कि इनको पहली सबसे पह, उत्तराखंड की पहली महिला थी जो जेल गई। तो ये कब गई थी? ये गई थी आपका 1930 में, ठीक है। 1930 में प्रथम बार जेल भी भेजी गई। और इनका जब जेल भेजेगी तो उनके इनका एक नारा था, तो इनका एक नारा था कि जेल ना समझो बिरादर, जेल जाने के लिए कृष्ण का मंदिर है प्रसाद पाने के लिए। तो इनका ये जो नारा था ये काफ़ी प्रसिद्ध हुआ था उस टाइम पे, ठीक है। और देखिए जो बिसनी देवी थी, बिसनी देवी को मैंने बताया कि यह महिला एकमात्र ऐसी महिला थी जिनको सबसे पहले, जो सबसे पहले जेल गई उत्तराखंड से उसमें, ठीक है। तो इसको आप याद रखिएगा। उसके बाद देखिए इनका जो मृत्यु हो गई थी, इनकी मृत्यु हुई थी आपकी तिहत्तर वर्ष की आयु में, 1974 में इनकी मृत्यु हो गई थी। और जब इनकी मृत्यु हुई थी तो उन, इनका उस टाइम पे कोई भी नहीं था। तो इनका जो संघर्ष जीवन रहा बड़ा ही संघर्षपूर्ण रहा और इन्होंने हमारे उत्तराखंड राज्य को स्वतंत्रता दिलाने में और हमारे उत्तराखंड राज्य के लिए बहुत सारी काम किए। तो बिसनी देवी शाह का जो जीवन रहा बहुत ही संघर्षपूर्ण रहा। तो इन ऐसी महान हस्ती को याद रखना चाहिए, ठीक है। तो इनके बारे में आप याद रखिएगा। इनका जन्म कब हुआ था? बारह अक्टूबर उन्नीस सौ दो बागेश्वर जिले में, ठीक है। तो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें इनको आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, देखिए अगला जो आपका पॉइंट है अगला पॉइंट है आपका, देखिए किस स्थान में भगवान बुद्ध के केस और नख सुरक्षित रखे गए हैं? तो सबसे पहला ऑप्शन है आपका रुद्रपुर, दूसरा काशीपुर, तीसरा आपका द्वाराहाट या चौथा है आपका कालसी। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है वो आपका काशीपुर। देखिए काशीपुर में ही आपका जो भगवान बुद्ध है उनके केस और नख क्या रखे गए हैं, सुरक्षित रखे गए हैं, वहीं पे रखे गए हैं। ठीक है, अगला पॉइंट की ओर बढ़ लेते हैं। देखिए अगला पॉइंट आपका गढ़वाल के प्रजामंडल नामक संस्थान की संस्था की स्थापना किस वर्ष करी गई थी? उन्नीस सौ सैंतीस, उन्नीस सौ अड़तीस, उन्नीस सौ उनपचास, उन्नीस सौ उनचालीस, उन्नीस सौ चालीस। तो इन चार ऑप्शनों में आपको उन्नीस सौ उनचालीस यानी कि 1939 आपका सही आंसर होगा। और 1939 में ही प्रजामंडल नामक संस्था की क्या करेगी थी, स्थापना करी गई थी। आप लोग कमेंट में जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा कि जो आपका गढ़वाल प्रजामंडल है उसकी स्थापना उन्नीस सौ उनचालीस में तो हुई, किसके द्वारा करेगी, तो आप आ, कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ लेते हैं। देखिए नेक्स्ट है आपका, देखिए उत्तराखंड में कमल उपनाम से किसे जाना जाता है? सबसे पहला ऑप्शन है आपका हरिकृष्ण रतूड़ी, दूसरा आपका गोविंद प्रसाद, तीसरा आपका आत्माराम गैरोला और चौथा आपका आत्माराम फौंदड़ी। ठीक है, तो देखिए उत्तराखंड में जो कमल उपनाम से है उनको मात्र एक ही को जाना जाता है, उनका नाम है आपका आत्माराम फौंदड़ी। ठीक है, तो इसको भी आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, अगला पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। अगला पॉइंट आपका देखिए भीष्मचंद की हत्या किसके द्वारा की गई थी? ठीक है, तो सबसे पहले है महुमा के द्वारा, गजुआ के द्वारा, सेनुआ के द्वारा, मेहरा के द्वारा। ठीक है, तो देखिए जो भीष्मचंद है उनकी हत्या करी थी आपकी गजुआ ने। ठीक है ना, गजुआ ने की थी। भीष्मचंद चंद शासक के राजा थे। तो देखिए आपका जो भीष्मचंद है इनके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जान लेते हैं। देखिए जो जो चंद राजवंश थी उनकी सबसे पहले जो राजधानी थी वो चंपावत थी। चंपावत से अल्मोड़ा स्थानांतरित करी गई थी किसके द्वारा? भीष्मचंद के ही द्वारा। इसकी जो राजधानी थी चंद राजवंश की, तो चंद वंश चंद वंश ने अपनी राजधानी चंपावत से अल्मोड़ा करने वाला जो शासक थे वो भीम भीष्मचंद ही थे। ठीक है, एक बार मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे खगमरा किला के बारे में पूरी डिटेल दी है। खगमरा किले में गया था मैं और वहाँ पे पूरी वीडियोग्राफी करी और अपने यूट्यूब चैनल पे भी डाली है। तो अगर आप स्टडी विथ एम खगमरा किला डालेंगे तो आपको वो भी दिख जाएगा। जिसने खगमरा किला नहीं देखा अल्मोड़ा का तो वो भी देख सकता है खगमरा किला। तो उसका स्थापना, उसका जो निर्माण किया था वो भी आपका भीष्मचंद के ही द्वारा किया गया था। ये भी अल्मोड़ा में ही है खगमरा किला। ठीक है, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। तो देखिए अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पे, यमुना नदी की लंबाई कितनी है? ठीक है, सबसे पहला आपका हजार किलोमीटर, दूसरा आपका ग्यारह सौ किलोमीटर, तीसरा आपका एक हजार दो सौ पिचहत्तर किलोमीटर, चौथा आपका एक हजार तीन सौ पिचासी किलोमीटर। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे यमुना नदी की कुल लंबाई की बात करेगी है। ठीक है, यहाँ पे उत्तराखंड पे मत देखिएगा, यहाँ पे कुल लंबाई की बात करेगी है। तो देखिए यमुना नदी की जो कुल लंबाई है, वैसे अगर आप ऑफिशियली यहाँ पे अगर विकीपीडिया पे आप सर्च करेंगे तो वहाँ पे एक हजार तीन किलोमीटर बताता है। यदि आपका किसी क्वेश्चन पेपर में इसके आसपास अप्रॉक्स भी आ जाए तो आपको आप उसको राइट कर सकते हैं। यहाँ पे आप इसका जो सही आंसर होगा वह होगा आपका एक हज़ार तीन सौ पिचासी किलोमीटर है आपकी यमुना नदी की लंबाई। फिलहाल यमुना नदी के बारे में बात करूँ, देखिए यमुना नदी जो है वो यमुनोत्री ग्लेशियर से निकलती है। अगर उत्तराखंड में इसकी लंबाई की बात करें तो उत्तराखंड में इसकी लंबाई कितनी है, 136 किलोमीटर यहाँ पे यमुना नदी की लंबाई है, जो कि आपके यहाँ पे यमुनोत्री ग्लेशियर से लेकर धौली धालीपुरा नामक जो देहरादून में स्थित है वहाँ तक की लंबाई है आपकी 136 किलोमीटर, इसको आप याद रखिएगा, ठीक है। और अगर टोटल लंबाई की बात कर दी जाए तो वो है आपके एक हज़ार तीन सौ छिहत्तर या फिर पिचासी के आसपास, तो इसकी वो लंबाई रहेगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका, देखिए जसपुर का प्राचीन नाम क्या है, ठीक है। सबसे पहला आपका शाह जफर, शाहग्राम, जसग्राम या कुशीग्रह, ठीक है। तो देखिए आपका जो जसपुर का प्राचीन नाम था वो था आपका शाह जफर था आपका जसपुर का नाम, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका, देखिए कसार देवी जो मंदिर है वो किस कहाँ पर स्थित है, ठीक है। सबसे पहला आपका सुदर्शन चोटी पे, दूसरा आपका कश्यप चोटी, देवताली चोटी या नंदा देवी की चोटी पे, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका यहाँ पे कश्यप, जो आपका कश्यप चोटी है, कश्यप चोटी पे आपका कसार देवी का मंदिर स्थित है। अल्मोड़ा जिले पे स्थित है यह कसार देवी का मंदिर, ठीक है। अल्मोड़ा जिले के अंतर्गत आता है कसार देवी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं बढ़ते हैं। देखिए जो नेक्स्ट पॉइंट है आपका, किस त्योहार पर विष्णु भगवान क्षीर सागर में सो जाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला आपका है सिंह संक्रांति पे, हर्षयानी एकादशी पे, हड़ताली व्रत पे या फिर नवमी में, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका हर्षयानी एकादशी में जो ये त्योहार मनाया जाता है उस टाइम पे मान्यता यह है कि जो विष्णु भगवान है वो क्षीर सागर पर सो जाते हैं, ठीक है। तो इसके बारे में भी आप देख लीजिएगा और इसको आप याद कर लीजिएगा। अगला और इस सीरीज का लास्ट क्वेश्चन है हमारा, चंद्र राजवंश की कुल देवी का क्या नाम था? सबसे पहला ऑप्शन है आपका राजराजेश्वरी, दूसरा आपका नंदा देवी, तीसरा आपका बाला सुंदरी और चौथा आपका सुनंदा, ठीक है। तो देखिए आपका जो नंद चंद्र राजवंश था उनकी जो कुल देवी थी वो थी आपकी बाला सुंदरी, ठीक है, बाला सुंदरी थी। बाला सुंदरी का मंदिर भी आपने देखा होगा कहाँ पे है, काशीपुर में स्थित है आपका बाला सुंदरी में। यहाँ पे चैती का मेला भी लगता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये था चंद्र राजवंश से। तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बताइएगा चंद्रवंश का जो संस्थापक था वो कौन था, ठीक है। तो आप इसको बताना है। इससे पहले भी वाली वीडियो में भी मैंने इसके बारे में डिस्कस किया हुआ है चंद्र राजवंश के संस्थापक के बारे में, तो इसको जरूर काफ़ी लोग इसमें डाउट रहते हैं। अगली वीडियो में मैं अगर आपके द्वारा कमेंट में ये कहा जाता है कि हमें कंफ्यूजन है नहीं आ रहा, तो अगली वीडियो में मैं जरूर बताऊंगा कि चंद्र राजवंश का जो शासक प्रथम शासक था या फिर इसकी स्थापना किसके द्वारा करी गई थी, ठीक है। चंद्र राजवंश की स्थापना किसके द्वारा करी गई थी, तो आपको ये कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है, ठीक है। तो ठीक है दोस्तों, ये होती थी एक मेरी छोटी सी इन्फॉर्मेशन और छोटा सा ये प्रयास आपके सभी के लिए एक दिवसीय जो भी आगामी पेपर होने वाले हैं, ठीक है। तो आप इन सभी जो भी क्वेश्चन है नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा। काफ़ी जितने भी अधिकतर क्वेश्चनों में मैंने सभी के डाउट्स क्लियर करने की कोशिश करी।
और उम्मीद करता हूँ कि जो भी मैं अपनी आपके लिए अगली जो सीरीज़ लेके आऊँगा उसमें सभी डाउट्स क्लियर करने की कोशिश करूँगा। आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और कमेंट जरूर करिएगा आपको कितने क्वेश्चंस आए और कितने क्वेश्चंस नहीं आए। और उसके बाद भी अगर आपको किसी भी क्वेश्चन पर डाउट रहता है तो आप मेरे को कमेंट कर सकते हैं। बाकी मेरी वीडियो के साथ बने रहे, वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करिएगा अपने साथियों के साथ। तो उम्मीद करता हूँ आप सभी लोगों को यह जो वीडियो है वो पसंद आई होगी और आगामी सभी पेपरों के लिए आपको अभी से स्टडी विद एम की ओर से विश you all the best. धन्यवाद।